दोस्तों आइए देखते हैं फिजिक्स के 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर एक, कार्य का मात्रक है जूल, न्यूटन, वाट या डाइन। सही आंसर है जूल। क्वेश्चन नंबर टू की तरफ चलते हैं। प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? दूरी, समय, प्रकाश या धारा। तो सही आंसर है दूरी की। क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। बल की एसआई यूनिट क्या है? केल्विन, न्यूटन, पास्कल या वोल्ट। तो सही आंसर होगा न्यूटन। बल की मात्रक न्यूटन होता है। क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ, उच्च वेग का मात्रक है मैक, एंगस्ट्रॉम, पास्कल या जूल। तो सही आंसर है मैक। क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं। तरंग दैर्ध्य का मात्रक है मोल, प्रकाश वर्ष, जूल, एंगस्ट्रॉम। तो तरंग दैर्ध्य का मात्रक है एंगस्ट्रॉम। क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ चलते हैं। दाब का मात्रक है जूल, पास्कल, मैक या न्यूटन। तो दाब का मात्रक है pascal. Question number
Question number seven, विद्युत आवेश का मात्रक है वाट घंटा, कूलाम, मोल, जूल। तो सही आंसर है कूलाम। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से समय का मात्रक नहीं है अधिवर्ष, चंद्रमास, प्रकाश वर्ष, इसमें से कोई नहीं। तो सही आंसर है प्रकाश वर्ष। प्रकाश वर्ष समय का मात्रक नहीं है। क्वेश्चन नंबर नाइन, पारसिक इकाई है दूरी की, समय की, प्रकाश की चमक की, चुंबकीय बल की। तो सही आंसर है पारसिक दूरी की इकाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? डेसिबल ध्वनि की प्रबलता की इकाई, अश्वशक्ति शक्ति की इकाई, समुद्री मील नौचालन में दूरी की इकाई, सेल्सियस ऊष्मा की इकाई। तो इसमें सही आंसर है डी, सेल्सियस ऊष्मा की इकाई। Thanks for watching.